आम आदमी पार्टी ने महाराष्ट्र बांस विकास बोर्ड के प्रबंधक निदेशक टीएस के रेड्डी के खिलाफ अपने पद का अनुचित इस्तेमाल व 33 करोड़ रुपए की हेराफेरी का आरोप लगाते हुए गिट्टी खदान पुलिस थाने में उचित कार्रवाई करने के लिए मामला दर्ज किया है। आम आदमी पार्टी द्वारा कहा गया कि केंद्र सरकार राष्ट्रीय बांस योजना का आयोजन कर रही है। महाराष्ट्र बांस योजना को महाराष्ट्र सरकार ने इसके लिए नोडल एजेंसी के रूप में नियुक्त किया है। इस योजना को लागू करने के लिए 2018-19 में केंद्र सरकार ने विकास बोर्ड को कुल 33 करोड़ बारह लाख पचहत्तर हजार रुपए दिए हैं। आम आदमी पार्टी ने महाराष्ट्र बांस विकास बोर्ड से केंद्र सरकार को प्राप्त निधि के बारे में जानकारी मांगी। इस पर केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने उत्तर दिया कि 2018-19 के तहत महाराष्ट्र में राष्ट्रीय बांस मिशन के धन का उचित उपयोग किया गया है और राष्ट्रीय बांस मिशन इंटर महाराष्ट्र बांस विकास बोर्ड को दिए गए लक्ष्य को पूरा किया गया है। लेकिन आरटीआई अधिनियम 2005 दिनांक 23 नवंबर 2020 के तहत दी गई जानकारी के अनुसार महाराष्ट्र बांस विकास बोर्ड नागपुर से यह पता चला कि वित्तीय वर्ष 2018-19 और 2019-20 में निजी उद्योगों के लिए कोई धन उपलब्ध नहीं कराया गया है। आज तक किसी भी बांस उद्योग को राष्ट्रीय बांस मिशन नहीं सौंपा गया है।
एक बाम्बू ट्रीटमेंट प्लांट और बाम्बू प्रोसेसिंग यूनिट लगाया है गोरेवाड़ा में। गोरेवाड़ा की वो ज़मीन जहाँ पर आपके जो ज़ू के लिए भी जगह नहीं दी गई कि ये रिजर्व फॉरेस्ट है, यहाँ ज़ू नहीं लग सकता, वहाँ पे इन्होंने केमिकल ट्रीटमेंट प्लांट लगाया। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 का वॉयलेशन किया। उसके बाद इन्होंने पोल्यूशन कंट्रोल के जो दो कायदे हैं, एयर पोल्यूशन एक्ट और वाटर पोल्यूशन एक्ट, उसका भी उल्लंघन किया। वो उल्लंघन जब प्रदूषण नियंत्रण मंडल के समझ में आया तो उन्होंने उस पर कार्रवाई की। क्लोजर नोटिस बाम्बू बोर्ड को मिल चुका है, बिजली काटने का नोटिस निकल चुका है, पानी काटने का नोटिस निकल चुका है। इसके अलावा और भी इन्होंने कायदे के उल्लंघन किए हैं। उन्होंने जो फैक्ट्रीज एक्ट के तहत जो सेफ्टी लॉज है उसका भी वायलेशन किया है और वहाँ पर डेढ़ महीना पहले एक एक्सीडेंट हुआ है और वो एक्सीडेंट के चलते जो directorate of industrial safety and health है उन्होंने भी शो कॉज नोटिस इनको दिया है। तो इतने सारे वॉयलेशंस एक सीनियर आईएफएस ऑफिसर कर रहा है। 33 करोड़ का घोटाला तो हमें साफ कागजों में दिख रहा है, हो सकता है इससे ज़्यादा भी हो। और ये सब जो घोटाला हुआ है ये एक अकेला अधिकारी नहीं कर सकता। इसमें जो PCCF HOFF है, जो हेडक्वार्टर के पीसीसीएफ है, वो चेयरमैन है महाराष्ट्र बाम्बू डेवलपमेंट बोर्ड के और उनकी भी साठगांठ इसमें है।
और कहीं ना कहीं आज जो वन मंत्री है उनकी भी छत्र छाया इन भ्रष्ट अधिकारियों के ऊपर है। हम लोग अभी कुछ दिन इंतज़ार करेंगे। पुलिस ने कार्रवाई की, ऑफेंस रजिस्टर किया, उनको अटक करके अगर छानबीन की, इकोनॉमिक ऑफेंसेस विंग और क्राइम ब्रांच ब्रांच में अगर ये मामला गया और पैसे की वसूली होने के बाद जिस काम के लिए पैसा आया था उस काम में अगर लगता है तो ठीक है, नहीं तो आम आदमी पार्टी एक इस पर संघर्ष करेगी और आंदोलन।
इससे यह स्पष्ट है कि महाराष्ट्र बांस विकास मंडल द्वारा केंद्र सरकार को प्रस्तुत किया गया उपयोगिता प्रमाण पत्र झूठा है और राज्यसभा में कृषि मंत्री द्वारा दी गई जानकारी भी झूठी है। महाराष्ट्र बांस विकास मंडल भी लागू है। इस योजना के तहत प्रति हेक्टेयर 600 पौधे लगाने का प्रावधान है और योजना के तहत लाभार्थी को अधिकतम पचास हजार रुपए दिए जा सकते हैं। इसके अलावा यह योजना केवल निजी और कृषि क्षेत्र के लिए है। लाभार्थी को इस योजना के तहत रोपाई खरीदनी थी और अपना बिल यम्बो मंडल को जमा करना था और उसके बाद अनुदान की राशि को डीबीटी प्रत्यक्ष लाभ अंतरण योजना के तहत लाभार्थी के खाते में यम्बो मंडल को जमा कराना था। लेकिन ऐसा किए बिना बाम्बू मंडल ने अवैध रूप से चार करोड़ उनतीस लाख उनहत्तर हजार चार सौ पैंतालीस रुपए मूल्य के बांस के पौधे खरीदे। राजशेखर पाटिल इन्होंने उस्मानाबाद में एक लाख पौधे वितरित किए। इन पौधों की लागत 25 लाख रुपए है। यह लेन देन क्रम से बाहर है। इसके अलावा उप वन रेंजर गोंदिया को भी बांस के पौधे मिले हैं। इसकी कीमत 55 लाख रुपए रखी गई है। यह भी संदेह पैदा हो रहा है कि इन पौधों को लगाया नहीं गया है और यह पूरी तरह से प्रलेखित है, ऐसा आम आदमी पार्टी द्वारा कहा गया।